नमस्का दोस्तों मैं वैवा आपको अरिज्वान एकडमे स्वागत करता हूँ इसके पहले मैंने जो डायरेक्ट सेकेंडियर के वीडियो बनाए थे उसको आपने बहुत अच्छा रिस्पांड दिया चैनल को सब्सक्राइब भी किया लाइक भी किया उसके लिए थैंक्यू और आज का वीडियो आपका जो important dates जो है आपके एडमिशन के उसका एक्स्ट्रेंशन के बारे में वीडियो है तो वीडियो लास तक दिखिए वीडियो स्टाट करते है पहला पॉइंट तो यह है कि आपका जो securing process में जो college लगा था आपको 14-14 तक क्या करना था कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग करके एडमिशन लेना था, सिट एक्सेप्ट करके लेकिन अभी यही डेट क्या हो गई आपकी 20 जन्वरी हो गई है, 5 बज़े तक आप क्या कर सकते हो, सिट एक्सेप्ट करके वो कॉलेज में रिपोर्ट कर सकते हो फिर अभी 20 तारीक के बाद क्या होगा, जो वैकन सीट रहेंगी जो कैप फर्स में जिन बच्चों ने अडमिशन लिया और जो नहीं लिया जो वैकन सीट है, वो क्या डिस्पले होगा 21 जानवरी को डिस्पले होगा फिर 21, 22 और 23 आप सेकंड राउंड कैप सेकंड के लिए फॉर्म बर सकते हो ठीक है, 21, 22, 23 यह इंपोर्टन डेट से अभी आपके लिए जो बच्चों का नमबर फर्स राउंड में नहीं लगाए या जो बेटर मेंड के लिए बेटर मेंड के लिए जा रहे उनके लिए, अभी फिर 25 तारीक को क्या होगा आपका कैप सेकंड का रिजल्ट डिस्पले होगा कि कौन से कॉलेज में नमबर लगाए, 25 तारीक को डिस्पले होने के बाद आपके पास 4 दिने, 26, 27, 28 29 और 30 इतने दिने आपके पास आपको वो कॉलेज में जाके स्टीट एक्चेप्ट करके वो कॉलेज को रिपोर्टिंग करने के लिए, ठीक है 5 बज़े तक का टाइम है फिर उनने अभी यहाँ पे क्या का है कि 21 जान से आपका क्या होना वाला है कॉलेज स्टार्ट होने वाला है अभी यह सारा होने के बाद जो बच्चों का इसा लगता है कि मेरा नंबर नहीं लगाए या मेरे यह कॉलेज को नहीं लगाए तो इंस्ट्ट लेवल के लिए एडमिशन लेने के लिए आपको पाच फरवरी तरिक का पाच फरवरी तक का टाइम है वाप लेलो फिर उसके बाद यहाँ पर बहुत इंपर्टन 신ाट अनबर, उसाहन सब जाए, गाए सब्सक्राइब करना नहीं तो क्या हो जाएगा आपका जो एडमिशन है वह ओपन से गंसेडर होगा यह इतना वीडियो था अगर वीडियो अच्छा लगते तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिए थेंक यू